आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे साउथ के यंग टाइगर एनटीआर की 10 सबसे ज्यादा कमाई करने वाले मूवीज के बारे में और जानेंगे उनकी मूवीज का बजट। तो आप लोगों का ज्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर 10 वृंदावन, रिलीज 14 अक्टूबर 2010। मूवी में junior Ntr समांथा रूथ प्रभु और काजल अग्रवाल ने मुख्य भूमिकाएं निभाई थी। मूवी का बजट है 10 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 35 करोड़ और यह एक सुपरहिट फिल्म है। नंबर 9 रमैया वस्तावया, रिलीज 11 अक्टूबर 2013। मूवी में junior Ntr समांथा और श्रुति हसन ने मुख्य भूमिका निभाई थी। मूवी की बजट थी 40 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 38 करोड़ और यह एक फ्लॉप फिल्म है। नंबर 8 ऊसरवेल्ली, रिलीज 6 अक्टूबर 2011। मूवी में junior Ntr और तमन्ना भाटिया ने मुख्य भूमिका निभाई थी। मूवी की बजट थी 28 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया 48 करोड़ और यह एक हिट फिल्म है। नंबर 7 टेम्पर, रिलीज 13 फरवरी 2015। मूवी में junior Ntr काजल अग्रवाल और प्रकाश राज ने मुख्य भूमिकाएं निभाई थी। मूवी का बजट है 35 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 75 करोड़। यह एक सुपरहिट मूवी है। नंबर 6 नान्नकु प्रेमतो, रिलीज 13 जनवरी 2016। मूवी में junior Ntr रकुल प्रीत सिंह और जगपति बाबू ने मुख्य भूमिका निभाई थी। मूवी का बजट है 45 करोड़ और मूवी ने कलेक्शन की 87 करोड़। यह एक सुपरहिट मूवी है। नंबर 5 बादशाह, रिलीज 5 अप्रैल 2013। मूवी में junior Ntr काजल अग्रवाल और नवदीप ने मुख्य भूमिका निभाई थी। मूवी का बजट था 50 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 92 करोड़। यह एक सुपरहिट फिल्म थी। नंबर 4 जय लवकुश, रिलीज 21 सितंबर 2017। मूवी में junior Ntr राशि खन्ना, नंदिता थॉमस और रोनित रॉय ने अहम भूमिका निभाई है। मूवी की बजट थी 45 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 130 करोड़। यह एक सुपरहिट फिल्म है। नंबर 3 जनता गैराज, रिलीज 1 सितंबर 2016। मूवी में junior Ntr मोहनलाल समांथा और नित्या मेनन ने अहम किरदार निभाए थे। मूवी की बजट है 40 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया 135 करोड़ और यह एक ब्लॉकबस्टर हिट। नंबर 2 अरविंद समेथा वीरा राघवा, रिलीज 11 अक्टूबर 2018। मूवी में junior Ntr पूजा हेगड़े और जगपति बाबू ने अहम भूमिका निभाई थी। मूवी की बजट थी 40 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 195 करोड़। यह एक ब्लॉकबस्टर फिल्म है।
नंबर एक आर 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 रिलीज 25 मार्च 2022। मूवी में junior Ntr रामचरण, अजय देवगन, आलिया भट्ट और श्रिया सरन ने अहम भूमिका निभाई थी। मूवी की बजट थी 550 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 1275 करोड़ और यह एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म।